जैहिंद और हलो गाईज स्वगत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपको यहाँ पर इस वीडियो को देखते रहिए मैं आपको इसके बारे में step by step पूरी जानकारीत देने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं गाईज आपका यहाँ पर apply link activate कर दिया है और आप अपना form 30 October 2013 तक भर पाएंगे और form भड़ने से पहले आप यह भी जान लीजे कि कौन सी post के लिग कितनी vacancy है तो आप देख सकते हैं इन सभी post पर यह vacancy निकाली गई है और application fees general OBC EWS से 1200 रुपे और SCHT Vicklang से 600 रुपे ली जाएगी इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं Office, Stores, Attendant, Multitasking की post पर simple दस्वी पास या फिर ITI से आप अपलाई कर सकते हैं ITI कामपलसरी नहीं है दस्वी से भी अपलाई कर सकते हैं और ITI से भी अपलाई कर सकते हैं बाकी की जो post है उन पर क्या qualification चाहिए वो भी आप यहाँ पर check कर सकते हैं अब अगर आप इनमें से किसी post पर eligible है apply करने के लिए और आपका interest है form को भरने का तो आप कैसे form भरेंगे वो भी आप यहाँ पर जान लीजिए आप important links के section में आईए और apply online link के उपर क्लिक करके यहाँ पर आजाईए यहाँ पर आने के बाद में application form के सामने जो apply का link है आप इसके उपर क्लिक कीजिए and then आपके सामने interface आ चुका है अब आपको यहाँ पर आपका first name 10th के certificate के according एंटर करना है फिर आपको यहाँ पर आपका last name यानिके surname डालना है अगर surname नहीं है तो आपको यहाँ पर na लिखना होगा यानिके note applicable इसके बाद में आप यहाँ पर आपका further name एंटर करेंगे 10th के certificate के recording और इसके बाद में आपको यहाँ पर आपका mother's का name enter करना है इसके बाद जो भी आपकी डेटो बर्त है वो आप यहाँ पर calendar के उपर click करके select कर लेंगे पहले आपको आपका year फिर यहाँ से आपका month और फिर यहाँ से date तो आपकी डेटो बर्त इस तरह से आ जाएगी gender आप यहाँ पर अपना सेलेक्ट करेंगे marital status क्या है yes no यहनकि अगर आपकी साथ ही हो चुकिया तो yes करेंगे नहीं तो आपको no करना है इसके बाद यहाँ पर जो वीडियो डाइवर्स टूमें अगर आप इनमें से किसी category से है तो आप yes कीजेगा नहीं तो आपको no करना है cost category आपकी कौन सी है वो आपको यहाँ पर select कर लेनी है फिर पोच है preference state for exam center exam center के लिए आप कौन से state select करना चाहते है वो state आप select कीजिए and then फिर यहाँ इन सभी जानकारी को चेक करते हुए आगे बढ़ाई के उपर click कीजिए अब आपके सामने यहाँ पर कुछ और जानकारी आचुकी है जहाँ पर पूचा विकलांग का question की क्या विकलांग है और आपकी विकलांग तो 40% यह उससे ज़्यादा है अगर हाँ तो आप 11 point में yes करें नहीं तो आपको no करना है फिर इसके बाद में यहाँ पर 13 point है do you want to subscribe at the time of exam यानिके exam के समय कि आपको subscribe यानिके अलग से कोई चाहिए लिखने के लिए अगर हाँ तो yes नहीं तो आप इसमें भी no कर देंगे या फिर अगर आप यहाँ पर 11 point में no कर रहे है आप विकलांग नहीं है तो फिर आपके सामने option activate नहीं होंगे फिर अगर आप है तो yes कीजेगा नहीं तो आपको no करना है फिर पूच है do you have already secured employment in civil side अगर आपने secure कर लिया civil side में तो आप yes कीजेगा अगर आपके सामने option active है अगर नहीं है तो आप इसको खाली छोड़ेंगे फिर इसके बाद में आपर सवाल है 19 point की are you regular employee of state government autonomous institutions of central and state government अगर आप ऐसे candidate है जिनकी service है और service का period कम से कम 3 साल का है इस form को भढ़ने की last date त आप से पोचे कि are you defense personal disabled in operation यानि कि आप एक defense personal है जो कि disable हो गए तो operation के दोरान अगर आप ऐसे candidate है तो आपको इसमे यस करना नहीं तो आप यहाँ पर नो कर दीजिए क्या आप एक central government civilian employee है जिसने की 3 साल की continuous service प्राप्त कर लिए हो इस form को भढ़ने की last date तक अगर आप ऐसे candidate ह करेंगे नहीं तो आपको नो करना है 22 पॉइंट है कि क्या आप कभी किसी court के द्वारा कन्विक्ट यान के दोसी पाए गए हो अगर हां तो यस नहीं तो आपको नो करना है 23 पॉइंट आता है educational qualification का तो आप qualification name में यहाँ पर सबसे पहले 10 select करेंगे और इसके बाद में पर सब्जेक्ट का option दिया गया तो आप यहाँ पर एक एक करके जो भी आपके subject थे वह आप यहाँ पर एंटर कीजिए तो आपको यह सभी subject एंटर करने के बाद में यहाँ पर जो आपका passing year है वो एंटर करना है फिर आपको यहाँ पर जो आपके total marks है वो एंटर करने है अगर आपके पास iti है आप यहाँ पर iti select कर लिए अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको खाली छोड़ेंगे अगर है तो आप iti select करके subject में आप आपका stream बताएंगे कि कौन से stream के अंदर है passing यह total marks और obtend marks इसके अलवा अगर आपने बारवी की है तो आप यहाँ पर इ दस्वी की information दे रहा हूं और देखना चाहता हूं कि जिस post पर मैं apply करना चाहता हूं कि उस पर दस्वी से apply कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर सिर्फ 10 की information दिया हूं अब आपको नीचे आने और आप यहाँ पर देखेंगे click to select preference तो आप इसके उपर click कीजिए इसके बाद आप य द्रूरी qualification है तो आप उसमें yes करेंगे yes करने के बाद में यहाँ पर अगली posted driver ordinary grade जिस पर की दस्वी के माध्यम से आप apply कर सकते हैं साथ ही two year का driving lessons भी मांगए तो अगर आप इस पर भी apply करना चाहते तो आप इसमें yes करेंगे नहीं तो आपको no करना है मुझे सिर्फ इसी प आपको आपका permanent address enter करना है तो जो आपका permanent address है वो आप यहाँ पर line first two के अंदर लिखेंगे state यहां से अपनी select कर लेंगे district आपकी जो भी हो district आपको यहाँ पर select कर लेनी है and then जो आपका pin code है वो भी आपको डाल देना है नीचे है correspondence address अगर आपका permanent और correspondence यानिके present address सेम है तो आप यहाँ पर tick कर देंगे अगर अलग है तो अंटिक करके अलग से भर दीजेगा अब आप यहाँ पर आपका photo upload करेंगे जिसका size 20 से 100 के बीच में रखा है तो choose file के ओपर click करके जहाँ पर भी photo select कर लीजिए तो यहाँ पर मैंने पहले photo select किया इसके बाद में यहाँ पर आ certification code है वो आपको यहाँ पर डालना है declaration के ओपर टिक करने एंदेन आगे बढ़ाई के ओपर click करना है अब गईज यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा interface आ चुका है अभी आपको यहाँ पर आपका जो certificate का वो upload करना है अगर आप SCHT EWS OBC candidate है तो आपका certificate upload करेंगे जिसका format JPG का रखा है size date के भी से कम रहना चाहिए तो आप choose file के उपर click करके जहाँ पर भी आपकी file है वो आपको select कर लिनी है और फिर upload SCHT EWS के उपर click करके आपको upload कर देना है यहाँ पर जो आपने qualification की जानकारी भरी जिसकी मैंने 10th की भरी है तो यहाँ पर जो आपका certificate 10 का वो भी आप आपको upload करना है इसका format भी JPG का रखा है और यहाँ पर जो इसकी height है और wide है वो कितनी होनी चाहिए वो भी आपके सामने तो आप choose file के उपर click कीजिए और जो आपकी file है और select कीजिए file select करने के बाद में उसका name यहाँ पर आजाएगा आपको upload के उपर click करना है और आप यहा पर आप देखेंगे कि जो आपका application form का preview है वो आचुका है preview यानि कि जितनी भी जानकारी आपने भरी है वो आप एक बार फिर से चेक कर सकते है अगर आपको लगता है कि कहीं पर कोई जानकारी गलत हो गई है तो आप उसको सही भी कर सकते है back पर click करके या फिर back में जाकर क नहीं तो आप यहाँ पर क्या कीजेगा आप पहले तो इसको print कर लीजे क्योंकि print करना अनिवारी है और इसको save कर लीजेगा अगर आपके पास अभी printer मोजूद नहीं है तो आप इसको PDF के रूप में save कर लीजेगा तो चलिए हम यहाँ पर इसको इस तरह से save कर लेते और फ इसे ही आप यहाँ पर अपनी application फिस जमा कर देंगे आपको इसी website पर redirect के जाएगा जहां से आपने form फिल करना start किया था और आप अपने form का final print out ले पाएंगे इस परकार से आप AIMS Bhopal online form 2013 को भर पाएंगे I hope यह process आपको पसंद आया होगा So thanks for watching जैहिंद